गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत दिल से स्वागत है। आज मैं आपके साथ केक की रेसिपी तो नहीं शेयर करूँगी, लेकिन बहुत दिन से मुझे कमेंट सेक्शन में एक सवाल आ रहा है कि हमें डार्क कंपाउंड Chocolate और वाइट कंपाउंड Chocolate perfectly किस तरीके से melt करना है वो बताइए। तो आज मैं वही वीडियो आप सबके लिए लेकर आई हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों का यही कहना है कि Chocolate जब हम लोग melt करते हैं गाइस तो वो कर्डल हो जाता है, कहीं पर Chocolate में से ऑयल या बटर निकलने लगता है, तो ऐसा ना हो, इसलिए आपको क्या करना है वो सारी छोटी-छोटी बातें और टिप्स मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सबसे पहले ये Chocolate melt करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है कुछ डार्क कंपाउंड Chocolate और थोड़ा सा है इस बाउल में वाइट कंपाउंड Chocolate. तो ये Chocolate अगर आप फ्रिज में रखते हैं ना गाइस, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, दो तीन घंटे पहले इस Chocolate को फ्रिज से बाहर निकाल कर रखना है। वैसे तो इसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, बाहर भी ये Chocolate बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो इसे तीन चार घंटे अगर आप फ्रिज से बाहर निकाल कर रखते हैं तो ये सॉफ्ट होता है और आप इसके छोटे-छोटे टुकड़े इस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये डार्क कंपाउंड Chocolate मैंने लिया है, ये आता है आधा किलो का पैकेट इस तरह के मोड़े का। तो ये मैंने एटी फाइव रुपीज़ में ख़रीदा है और जो साइड में आपको वाइट कंपाउंड Chocolate दिख रहा है आपको मिलेगा गाइस डेढ़ सौ रुपये में, वन फिफ्टी रुपीज़ में आधा किलो का वाइट कंपाउंड Chocolate का पैकेट। पर अब इस Chocolate को melt करने के लिए हम लोग डबल बॉइलिंग मेथड का यूज़ करेंगे। अगर आपके पास माइक्रोवेव है तो आप एक मिनट के लिए इस Chocolate को माइक्रोवेव कर सकते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पर डबल बॉइलिंग मेथड का यूज़ करते हुए इस Chocolate को melt करेंगे। तो यहाँ पर पानी मैंने इस तरह से एक छोटे पतीले में उबालने के लिए रख दिया है। सिर्फ एक छोटा वाला कप भर के मैंने पानी यहाँ पर उबालने के लिए रख दिया है। पानी उबलने के बाद आपको क्या करना है, ये जो Chocolate की बाउल है गाइस वो सिर्फ इसके ऊपर इस तरह से रखनी है और जो नीचे का पतीले का पानी है वो बिल्कुल भी आपकी जो प-, अ, ऊपर की Chocolate की बाउल है उसे टच नहीं करना चाहिए। अगर वो पानी थोड़ा सा भी यहाँ पर बाउल को टच करेगा ना तो आपका जो Chocolate है गाइस वो पकना शुरू हो जाएगा और उसमें छोटे-छोटे दाने बनेंगे और उसमें से बटर भी निकलेगा, तो आपका Chocolate अच्छी तरह से melt नहीं होगा। तो वो वही रीज़न है गाइस, अगर आपका Chocolate कर्डल होता है, बटर अलग निकलता है, Chocolate अलग होता है, तो इसका मतलब है नीचे पतीले का पानी आपकी बाउल को टच हो रहा है। तो यहाँ पर सिर्फ स्टीम के ऊपर ही हमें इस Chocolate को melt करना है। देखिए बस पाँच मिनट के अंदर ही हमारा ये Chocolate melt हुआ है और बीच-बीच में आपको इसे चलाते रहना है इस तरह से। देखिए अब इस Chocolate में बिल्कुल भी, अ, Chocolate का मोटा वाला टुकड़ा या Chocolate के टुकड़े नहीं हैं। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसे नीचे उतार कर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। अब ये बिल्कुल तैयार है। तो दूसरा जो वाइट कंपाउंड Chocolate है इसे melt करते हुए बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है। इस chocolate का क्या होता है गाइस, बटर निकलना शुरू हो जाता है। बहुत सारे लोगों का यही सवाल आता है कि वाइट कंपाउंड chocolate जब भी हम लोग melt करते हैं तो उससे बटर या जो chocolate है वो कर्डल होता है, तो वो भी सेम पानी लगने की वजह से ही होता है। तो आपको पानी एकदम कम रखना है और लो फ्लेम पर ही आपको ये काम करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर बीच-बीच में इसे आपको चलाते रहना है और जो भी बाउल्स वगैरह या बर्तन आप लोग यूज़ कर रहे हैं chocolate के लिए वो आपको एकदम ड्राई लेने हैं गाइज। अगर उसमें थोड़ा सा भी पानी हो जाए ना तो क्या होता है, उस पानी की वजह से भी, लिक्विड की वजह से आपके chocolate में कर्डल्स तैयार हो सकते हैं। तो देखिए पाँच छः मिनट में ही हमारा ये जो वाइट कंपाउंड chocolate है वो भी अच्छी तरह से melt हुआ है। देख सकते हैं बिल्कुल भी ऑयल या जो बटर होता है वो बिल्कुल भी इससे अलग नहीं हुआ है। एकदम इवनली स्मूथ हमारा ये जो वाइट कंपाउंड chocolate है वो भी melt हो चुका है। तो आपको बस दो तीन बातों का ध्यान रखना है यहाँ पर। एक तो chocolate आपको पहले फ्रिज से दो तीन घंटे बाहर निकाल कर रखनी है और उसे एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में आपको कट करना है। उससे क्या होगा, आपका जो chocolate है वो जल्दी से melt हो जाएगा। बस पाँच से छः मिनट ही उसे लगते हैं गाइस melt करने में। तो यहाँ पर हमारा वाइट कंपाउंड chocolate भी melt हो चुका है। चलिए हम लोग इसे नीचे उतार कर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आने देंगे और इससे हम लोग चॉकलेट्स बना सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, chocolate गार्निशिंग्स बना सकते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह से हमारे दोनों कंपाउंड chocolate मेल्ट हो चुके हैं। तो इस तरह से सारी छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखते हुए आप लोग भी इस तरह से ये दोनों चॉकलेट्स melt कर सकते हैं। सेम आपको मिल्क कंपाउंड chocolate भी अगर melt करना है गाइस चॉकलेट्स वगैरह बनाने के लिए, तो आपको सेम यही सारी प्रोसेस रिपीट करनी होगी। तो चलिए गाइस मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। आई होप आपको ये आज का मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कमेंट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, take care.